तो कैसे हैं आप उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे दोस्तों आज हमारे पास यहाँ पे बोया का M11 माइक और इसकी हम अन्बॉक्सिंग करेंगे साथ में आपको बाताएंगे कि आखिर यह किस काम में आता है इसकी हम पूरी स्पेस्पिकेशन आपके साउने बाताएंग तो फड़ा पर से हम इसको अन्बॉक्स कर लेते हैं लेकिन अन्बॉक्स करने से पहले आपको इसकी थोड़ी सी स्पेस्पिकेशन बता देते हैं जो कि हमें बॉक्स के उपर ही देखने हूं मिल जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्मार्टफोन टाबलेट, DSLR, इसी भी जगह आप इसको यूज कर सकते हो जहाँ पर आपको लगता है कि हमें बेटर ओडियो क्वालिटी चाहिए दूसरी बात यहाँ पर देख सकते हैं लाइट वेट है और नीचे लिखा गया कि यह 86 गराम का मतलब बहुत ही ज्यादा लाइट वेट अगर आप देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पर चोटा सा यह बैटरी होता है और अगर आप कैमरे में यूज करते हैं तो आपको बैटरी आं करना पड़ता है अगर आप स्माटफॉन में यूज करते हो तो बाटरी नहीं भी लगाओगे तब इसको फटा-फट से अंबॉक्स कर ल सबसे अथी बत मैं आपको यहां पर दिखाओं यह जो आप QR कोड मिलता यह इसको आप स्क्रेज करके इसके अंदर जो नंबर होता है सेक्रेट नंबर आप पता लगा सकते हो बोया के साइड पर जाके कि क्या यह प्रोड़क्ट जेनुन है मतलब ओरिजिनल है तो आपको अग बारा वरेंटी कार्ट और यहां पर आपको मिल जाता है सारे समान जैसे कि अगर हम बात करें यह वाला तो यह आप कैम्रे के लिए यूज कर सकते हो यह थोड़ा सा बड़ा छोटा भी हो सकता है और यहां पर एक और दिया गया है वायर जो कि आप स्मार्टफोन में यूज कर सकते हो और यहां पे आप मिल जाता है जो कि यह स्मार्टफोन के उपर आप इसको कस दोगे और इसके अंदर आप माइक लगा दोगे और साथ में आपको मिल जाता है एक केस जिसमें आप अपने माइक को रख सकते हो सेफ लिए अब हमेसा बॉक्स लेकर तो गोमोगे नहीं तरह भी तेज हावा क्यों ने चल रहा हूँ आप इस से अगर रिकोर्ड करोगे यह लगा के तो आपको ज्यादा नवाइस को रिकोर्ड नहीं करेगा नौइस कैंसल कर देगा अब हम बात करें इस माइक को इसको बाहर दालके तो आप देख सकते हो यह माइक कुछ इतना बड़ा है मतलब यह इत्तुसा और इसका में सिस्टम है यहां पर यह इतना बढ़ा और फिल भी हो रहा हूं यह उत्ता वर्जन नहीं है लेकिन यह फिल आवाज को रिकोर्ड नहीं करता है तो यहां पे अगर आप बहुत ज्यादा हावा चल रहा है तो इसका भी उच्छ कर सकते हो अगर आप अंदर सूट कर रहा हो जैसे कि मैं कामेरे में हूं तो आप केवल इसका इस्तमाल कर सकते हो कोई भी आपको दिख करने होगा अब बात क तो चीज़ है यह कुछ इस तरह से लग जाता है यहां पर यह इसको लगा देंगे इस तरह से और यह लग जाएगा किसी भी जमैपर चाहे, आप लेपटॉप में रिकोर्ड करना चाहते हो कैमरे में मोबाइल में कहीं पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो ठीक है यहां अभी थोड़ी दिर में हम इस वाले माइक को लगा के अपने कैमरे पर उसके बाद उससे हम रिकोड करने वाले हैं अभी जो आवाज सुन रहे हो वह इस माइक की नहीं है वह आप डारेक्ट मोबाइल के माइक से सुन रहे हो लेकिन अगर हम इसको यहां पर लगा दें तो अभी जो आवाज आ रहा है वह इस माइक से आ रहा है क्योंकि मैंने अपने मोबाइल में इसको लगा दिया है तो आप आप समझे सकते हो कि कितना ज्यादा फरक आ जाता है एक छोटी से माई को लगा के कुछ ज्यादा महांगा भी नहीं है अगर आप भरिदना चाहो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अब इसको हम कैमरे में लगा चेक करते हैं और इसको अपने कैमरे में लगान आपको इस तरह से लगा के यहां से कस देना है तो अभी यहां पर देख सकते हो हमारा माइक जो है कैमरे पर लग चुका है जो कि कितना छोटा सेटब अगर कहीं पर भी आप बलोगिंग करने जाओ तो किसी को भी कोई दिक्क्त नहीं होगा नहीं तो अगर बड़ा सेटब लोग देखके बोलते हैं कि क्या कर रहा है अब इसको अगर हम चाहिए तो यहां पर लगा सकते हैं लेकिन पहले हम इस तरह से रिकॉर्ड करेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे यह विंड शील्ड भी लगा के रिकॉर्ड करेंगे जैसे कि आप देख सकते हो कितना बड़ा ह है जो कि आप अगर यहां पर किसी तरह से जुगार लगा के लगा भी देते हो तो इतना सारा वायर यह पूरा ताम-जाम यह एक जगह है शूट करने के लिए माइक कॉलर में लगा लुए लेकिन अगर बुलोगिंग करना चाहते हो तो यह मैप एकडम बेस्ट है यह बुलोगिंग में अतना जदा अच्छा नहीं काम आता है और यह उत्ता जदा अच्छा रिकोड भी नहीं कर पाता है लेकिन इसकी अगर हम बा गैंज बोया MM1 माइक लगाया है है ये इसकी आवाज है जिस पर हमने बिना wind shield कि अभी हम record कर रहे है तो मुझे लगता है कि काफी अच्छा record हो रहा होगा आवाज काफी अच्छा हो रहा होगा लेकिन अगर रहा हम wind shield हो रहा होगा लेकिन अगर हम wind कर लेते हैं तो फटाफ़ से विंड्सिल लगा लेते हैं अभी हम क्या करेंगे माइक के उपर फूकेंगे जिससे की क्या होगा कि नुआ इसका पता लग जाएगे कि क्या ये हवा को भूलो कर पाता ही नहीं तो डारेट बीना इसको लगाए हम पहले फूकते हैं अब इसको लगाते हैं तो अभी हमने विंड्सिल लगा दिया है अभी आपको आवाज का पता लग रहा हुगा कि किस तरह से आवाज आ रही है या फिर जिस तरह से बिना विंड्सिल की आवाज आ रही है उसी तरह सेम स्टैंप भी आ रही है तो आपको दोनों डिफरेंस दि पर बात करें तो अभी हमने आपको दिखाया कि हम जब फूक रहे थे तो किस तरह से आवाज आ रही थी लेकिन अभी विंड शील लगाने का बाद फूक के देखते हैं उसी तरह से अब भी आ रही है तो आपको पता लग गया होगा कि विंड्सील से क्या खायदा होता है मतलब कोई भी हवा हमारे कैमेरे के अंदर रिकोड नहीं होते है जिससे वाइस एकदम किलियर आता है और ओडियोंस को काफी जादा मज़ा भी आता है तो यह इसलिए मैंने खरीदने की कोशिस कर रहे हो अगर आप खरीदना चाहो तो लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर यह खरीद होगे तो आपको दो फायत होंगे पहली बात आप इंसाइड भी सूट कर सकते हो और यह एक बहुत ही छोटा सेटप है अगर आप इतने दूर से भ हर जगह काम चला सकते हो यह माइक का यही फायदा होता है तो उम्हेद करता हूँ आपको अनबॉक्स और यह रिव्यू काफी ज़्याद अच्छा लगा होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें अपने परिवार के ख्याल रखे गुद्बाइ